Customer acquisition, acquisition का मतलब होता है अधिग्रहण करना या फिर एक्वायर करना, कोई चीज़ ऑब्टेन करना। क्लियर। तो यहाँ पे आपने देखा होगा कि आप कभी शॉपिंग पे जाते होंगे, किसी बड़े मॉल में जाइए तो आप वहाँ पे जब कुछ परचेज करते हैं तो आपको वो लोग सेल्स कूपन दे देते हैं, यानी कूपन टाइप का देते हैं कि अगली बार आप परचेज करने आओगे तो आपको 50% ऑफ या फिर हंड्रेड रुपीज़ का जो है आपको ऑफ मिल सकता है। क्लियर। इसी तरीके से कुछ लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए ऑफर दे देते हैं कि आप जो है, अ, विद इन मई मंथ में या फिर जून मंथ में जो है आप कोई प्रोडक्ट परचेज करोगे या फिर समर सीजन में प्रोडक्ट परचेज करोगे तो आपको जो है fifty percent, sixty percent, seventy percent का डिस्काउंट मिलेगा। या फिर आपने देखा होगा कि buy one get one free, या फिर आप बहुत सारी कंपनीज होती हैं जो कि फ्री सैंपल डिस्ट्रीब्यूट करती हैं। क्लियर। और एडवर्टीजमेंट्स वगैरह तो आप देख रहे होंगे, एडवर्टीजमेंट्स होर्डिंग लग रहे हैं न्यूज़पेपर में, टेलीविज़न में, रेडियो में एडवर्टीजमेंट्स आते हैं। तो ये सब काम क्यों होता है? ये सब काम इसलिए होता है, ये सब जो कंपनी इसलिए करती है जिससे कि वो कस्टमर बना सके, कस्टमर को एक्वायर कर सके, यानी कि जो लोग हैं, पीपल्स जो हैं वो उनका प्रोडक्ट परचेज करें। तो इसी को क्या कहते हैं? customer acquisition कहते हैं, यानी कि कस्टमर को एक्वायर करना। और कस्टमर को एक्वायर करने के लिए आपको ये सारे ऑफर्स, ये सारी स्कीम्स, ये सो एडवर्टीजमेंट्स होता है, सेल्स प्रमोशन होता है, ये सभी करने पड़ते हैं। तो इसी को क्या कहा गया? Customer acquisition. Customer acquisition क्या हो गया? The process of acquiring new customers for business और converting existing prospect into new customer. Clear. तो यहाँ पे क्या हो गया कि यहाँ पे process होता है, customer acquisition क्या होता है? एक process होता है जहाँ पे आप कस्टमर को एक्वायर करते हो अपने बिजनेस के लिए, यानी कि आप मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हो और या मार्केटिंग कंपनी हो, आप जो है नए नए लोगों को एज अ कस्टमर अपने साथ जोड़ रहे हो, ठीक है, यानी कि अपना प्रोडक्ट उनको बेच रहे हो और वो लोग आपका प्रोडक्ट परचेज कर रहे हैं। प्रोडक्ट परचेज क्यों करेंगे? या तो क्वालिटी होगा या फिर आप कुछ ना कुछ ऑफर्स दे रहे होंगे। क्लियर। तो वो जो है प्रोडक्ट परचेज करते हैं। या फिर आप क्या करते हो कि जो प्रॉस्पेक्ट होते हैं, यानी कि लगता है कि हाँ ये आपके कस्टमर हो सकते हैं लेकिन अभी तक कस्टमर को हुए नहीं हैं, उनको आप क्या करते हो, कन्वर्ट करते हो अपने कस्टमर के रूप में। तो उसी को customer acquisition कहा जाता है। तो यानी कि refers to bringing in new customers और convincing people to buy your product. तो सिंपली क्या हो गया कि यहाँ पे आप नए कस्टमर्स को अपने साथ जोड़ते हो या फिर आप कन्विंस करते हो पीपल्स को कि वो आपका प्रोडक्ट परचेज करे। तो कन्विंस कैसे करोगे? बट उसी बात है कि इन्हीं सब process से करोगे कि एडवर्टीजमेंट दिखाओगे, सेल्स कूपन दोगे, फ्री सैंपल्स डिस्ट्रीब्यूट करोगे, कोई ऑफर्स निकालोगे, buy one buy one get one होगा, ठीक है। तो this process is specifically concern with issue like acquiring customer at less cost. यहाँ पे यहाँ क्या होता है कि जो हम कस्टमर को एक्वायर करते हैं ना, तो उसको हम कहते हैं एक्वायरिंग कॉस्ट। क्या कहा जाता है? The cost of acquiring a new customer is referred to as C A C, यानी customer acquisition कॉस्ट। और हर कंपनी का मोटिव होता है कि कम से कम कॉस्ट में ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर को क्या कर सकें, एक्वायर कर सकें। तो इससे क्या होगा, it helps you make the money you need to cover cost and pay employees, allowing you to reinvest in the business and drive better result for your client. But उसी बात है कि कस्टमर ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास होंगे तो क्या होगा कि आपके पास पैसा ज़्यादा आएगा, पैसा ज़्यादा आएगा तो आपने जो कॉस्ट लगाए वो कवर हो जाएगा, आप एम्प्लॉय के लिए खर्चे जो सैलरी होती है वो सारी चीज़ें दे पाएंगे, प्लस जो आपके पास पैसा बचेगा आप उसको री इन्वेस्ट कर सकते हो बिजनेस को और ग्रो करने के लिए। क्लियर, अपने क्लाइंट्स को बेटर रिजल्ट प्रोवाइड करने के लिए। तो it shows steady growth and success to partner, investor and outside influencer. तो जो भी स्टेक होल्डर्स होते हैं, कहने का मतलब जो पार्टनर्स हो गए, इन्वेस्टर्स हो गए, आउटसाइड इन्फ्लुएंसर्स हो गए, उन सभी को क्या है, उन सभी का ग्रोथ होगा, उन सबको सक्सेस मिलेगी जब जो है आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर होंगे। क्लियर। तो customer acquisition का मतलब अगर एक लाइन में कहें तो ज़्यादा से ज़्यादा नए कस्टमर अपने साथ जोड़ना, नए पीपल्स को, जो पीपल हैं मार्केट में जो आपका प्रोडक्ट परचेज नहीं कर रहे हैं उनको अपना प्रोडक्ट सेल करना और उनको कस्टमर बनाना। क्लियर। तो वही चीज़ क्या हो गया, customer acquisition हो गया। अब बात कर लें customer acquisition process का। तो सबसे पहली चीज़ आपको क्या करना है यहाँ पे देखिए, customer acquisition process में फोकस किस पे कि आपको कस्टमर एक्वायर करना है, कस्टमर बनाने हैं अपने लिए। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, डिफाइन द टारगेट ऑडियंस, यानी कि आपका टारगेट ऑडियंस है कौन, किसको आप अपना कस्टमर बनाना चाहते हो। क्लियर। अब अगला काम क्या होगा, अवेयरनेस। अवेयरनेस फैलाओगे ना, कस्टमर आपने टारगेट कर लिया कि आपको जो है जो 18 से 25 एज ग्रुप के पीपल्स हैं, यंगस्टर्स हैं, उनको आपको अपना कस्टमर बनाना है। तो अब क्या करोगे, आपका जो प्रोडक्ट है उसकी प्रोडक्ट के बारे में उनको अवेयर करोगे, लीड जनरेट करोगे, एडवर्टाइजिंग करोगे, Social Media का यूज़ करके जो है आप वीडियोस बनाओगे, कंटेंट बनाओगे, ब्लॉग लिखोगे, इन सब के थ्रू जो है आप रेडियो टीवी पे आप जो क्या करते हो, अवेयर करते हो उनको अपने प्रोडक्ट के बारे में, स्कीम्स के बारे में। क्लियर। फिर उसके बाद क्या होगा, इंटरेस्ट जगेगा, यानी कि जो लोग आपका एडवर्टीजमेंट, आपका प्रमोशन देख रहे होंगे उनके अंदर इंटरेस्ट जगेगा, वो इंक्वायरीज करेंगे, आपका हो सकता है वीडियो देखेंगे, वेबसाइट विजिट करेंगे, ब्रोचर्स को पढ़ेंगे। ठीक है। तो वहीं पे फिर उसके बाद जब इंटरेस्ट होगा तो उसके बाद वो क्या करते हैं, इवेल्युएट करते हैं, यानी कि आपका प्रोडक्ट किसी और के साथ इवेल्युएट करते हैं। तो यहाँ पे भी जो है कंपनीज को फोकस रखना है कि वो अपना प्रोस्पेक्ट उनको दे, वेबसाइट पर डिटेल्स प्रोवाइड करे, वीडियोस बनाए, टेली मार्केटिंग जो आप देखते हो कॉल सेंटर से आपको कॉल्स आती रहती हैं, वो इसीलिए आती है ताकि वो आपको इन्फ्लुएंस करें, इवेल्युएशन में हेल्प करें। इवेल्युएशन क्या मतलब है, आज के टाइम पे हर एक प्रोडक्ट के लिए मल्टीपल ऑप्शंस अवेलेबल हैं, यानी कि आपकी कोई नीड है उस नीड को फुलफिल करने के लिए मल्टीपल प्रोडक्ट हैं। तो मल्टीपल प्रोडक्ट हैं तो ये अगर सिंगल प्रोडक्ट हो तो आपको वही परचेज करना होता है, लेकिन अब मल्टीपल प्रोडक्ट हैं तो आपको जो है ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो आप क्या करते हो, कंपेयर करते हो, यानी कि इवेल्युएशन करते हो कि आपके बजट के अकॉर्डिंग आपकी नीड को कौन सा प्रोडक्ट है जो कि फुलफिल कर देगा। तो इसको कहते हैं इवेल्युएशन। तो यहाँ पे भी जो है कंपनीज को फोकस करना चाहिए कि वो अपने प्रोडक्ट को खुद ही कंपेयर करें किसी दूसरे प्रोडक्ट के। आप देखते होंगे बहुत सारे ऐसे एडवर्टीजमेंट्स आते हैं जिसमें वो कहते हैं कि हमारा प्रोडक्ट इस प्रोडक्ट से बेटर है। साबुन का आप ऐड देखते होंगे, सोप का, तो डिटॉल दिखाता है कि अदर सोप से डिटॉल जो है ज़्यादा जर्म्स किल करता है। टूथपेस्ट का देखिए तो वो लोग कंपेरिजन करते हैं कि टूथ से टूथपेस्ट से आपको जो है कोई फ़ायदा नहीं होता, लेकिन आप पेप्सोडेंट या फिर सेंसोडाइन यूज़ करेंगे तो आपको जो है इंपैक्ट पड़ता है। क्लियर। उसके बाद क्या करता है कस्टमर, वो ट्रायल करता है। तो ट्रायल करे, इसके लिए आप क्या करते हो, सैंपल्स देते हो, कूपन्स देते हो। भाई सैंपल दोगे, कूपन्स दोगे तो इंसान जो है वो दोबारा आएगा, दोबारा उसको परचेज करेगा या फिर ट्राई करने का मन उसका करेगा। और जब ट्रायल करेगा, उसको पसंद आया तो क्या कर लेगा, परचेज कर लेगा, यानी कि आपका कस्टमर बन जाएगा। आपके और उसके बीच में ट्रांजैक्शन और रिलेशनल सेल्स टर्म जो है, रिलेशनशिप सेल्स टर्म जो है वो डेवलप हो जाएंगे। तो ये जो है कस्टमर को एक्वायर करने का process है। यहाँ पे कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि आपको किसको बनाना है अपना कस्टमर, उसको फोकस करिए, उसके लिए एडवर्टाइजमेंट करिए, उसके लिए प्रमोशन करिए, उसको जो है सेल्स कूपन दीजिए, उसको जो है इवैल्यूएशन में हेल्प करिए, उसको जो है कन्विंस करिए जिससे कि आपका वो प्रोडक्ट ट्राई करे और आपका प्रोडक्ट फाइनली परचेज कर ले। आप देखते होंगे सेल्स प्रमोशन में जो आपके घर पे बाहर पे जो है लोग अपना प्रोडक्ट बेचने आते हैं तो आपसे जो है दो मिनट का टाइम मांगते हैं। दो मिनट के अंदर वो क्या करते हैं, अपनी बातों से, अपने प्रोडक्ट से, अपने प्राइसिंग से वो आपको कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस कर देते हैं और आपको जो है अपना प्रोडक्ट बेच के चले जाते हैं, यानी वो आपको अपना कस्टमर बना लेते हैं। तो यही चीज़ यहाँ पे भी customer acquisition process में है। बस यहाँ पे ये है कि आपको लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप डेवलप करना होता है, यानी कि यहाँ पे आपका मोटिव ये नहीं होता कि सिर्फ एक बार प्रोडक्ट बेच दिया उसके बाद बात खत्म, नहीं। आपको क्या है, आपको ऐसे कस्टमर बेस बनाने हैं जो कि बार बार आपका प्रोडक्ट परचेज करते रहते हैं। यहाँ पे आपको क्वालिटी के साथ साथ क्वांटिटी पे भी फोकस करना होता है। तो इसलिए customer acquisition process में लास्ट में आता है कि रिटेन द कस्टमर, यानी कि प्रोडक्ट जब परचेज कर लिया एक बार कस्टमर, तो अब आपको उसको बार बार आपका प्रोडक्ट ही परचेज करे, इसके लिए भी आपको जो है कंपनीज को जो है मेहनत करनी पड़ती है, प्रमोशन करना पड़ता है और वहाँ पे जो है उनको ऑफर्स वगैरह देने पड़ते हैं। तो that is customer acquisition process. Wish you all the best, keep watching.